असलाम लेकुम फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल सूमी फैशन आज मैं आपको इस अम्रेला फ्रॉग की कटिंग और स्टीचिंग बताने वाली हूँ तो ये 5 साल तक की बच्ची की फ्रॉग है और मैंने इसके अंदर सारी मेजर्मेंट वगारा बताई हैं आप अपनी एज की बच्ची जो भी आपकी एज की है उसकी मेजर्मेंट के हिसाब से इसकी कटिंग कर सकते हैं तो ये देखें ये आगे से ओपन शैट है और इसकी लेयर काफी ज्यादा है अम्रेला ओपन शैट है ये और पीछे से ये थोड़ी सी लॉंग और आगे से शॉर्ट है तो चलि मुर्ट करें तो ये स्टाइ्ट करते हैं। बच्चे के मेजर्मेंट के हिसाप से जो भी सायज हो इसको ज्यादा यां कम कर सकते है तो यहां से मैं इसकी शॉलडर की कटिंग करेंगी मार्किंग करेंगी यहां मैं 50,5 इंच ले रही हूं और यहां से भी मैं 50,50 इंच लूँगी यहां से चैस्ट मुझे साथ इंच पर चाहिए और कमर का निशान में साड़े चैंच पर लगाऊंगी और यहां पर हलकी सी शेप दे दूँगे इसको यहां फ्रंट साइट पर मैं थोड़ी सी ज़्यादा कटिंग करूँगी इसकी अब मैं इसकी गेरी की लिए कप्ला लूँगी यह मेरे पास फैब्रिक है तो इस फैब्रिक की टोटल चुड़ाई है जो इसका अर्ज है वो है तकरीबन 38 इंचिस तो अब मैं इसको इस टोटल कप्ले को एक जगह से इसकी नोक लूँगी और एक इवन इसकी नोक लेकर इसको मैं आड़ा कर लूँगी तकोन बना लूँगी मैं इसका ऐसे तकोन बना के मैं एक दफा दुबारा इसका एक और तकोन बना लूँगी इस तरीके से इस तरह चाएं शके ऐसे तकोन बनाया है और यहां से मैं दूबारा एक दफ़रणेग matière फिर इसका इससे तकोन बना लुए थिरते नर्थ है और यह कोन और दूसरा कोटा। मतलब यह तकोन मैंने बना ली है और यह हमारे पास चार पीसिस है एक दो तीन और निक मीचे वाला चार अब मुझे इस जगा से मेजर्मेंट करनी है बिल्कुल इस नोक से लेकर जहां तक इसकी लाइन था रही है यहां तक मैं मेजर करूंगी यह मेरे पास साड़े अठारा इंच आ रहा है तो मैं बाके साइड पर भी साड़े अठारा इंच पर निशान लगा लूँगी इस साइड पर भी साड़े अठारा इंच पर में निशान लगा लूँगी इस साइट पर भी साड़े 18 इंच कर निशान लगा लूगे इस तरह मतंब यह गुलाई में मैं साड़े 18 इंच पर निशान लगाती जाओंगे और मैं इसको गुलाई दे दूगे और इस गुलाई की अपनी कटिंग कर लूगे इसकी कटिंग करने के बाद इसकी शेप इस तरह से आई है अब मैं इसको इस तरह से हलका सा उठाऊंगी और इसको ऐसे रखनेंगी मतलब यहां से जो मेरा फासला है तकरीबन था इंच हो गया है मैं तीन इंच कर लूँगे इसको यह जो तीन इंच है ज्यादा यह बेरा बैक है और जो मेरा फ्रंट है वो तीन इंच ऊचा रहेगा यहां से अब मुझे इसका कुछ नहीं करना इस जगा से यह जब मैं इसकी कटिंग करूँगी तो फिर आपको समझ आ जाएगा अब मैं इसकी जो यह मैंने उपर की पेटी कटिंग की थी वो लूँगी और यहां से इसका जो फासला है मैं वो लूँगी यह मैंने साड़े चेंच लिया था तो यहां पर मैं साड़े चेंच लूँगी इस जगा से यह साड़े चेंच पर आ रहा है यहां से और यहां से अब मैं यहां से देखूँगी यहां से कितना है ये 5.4 इंच है तो मैं के संटर में भी 4.4 इंच पर ही निषान लगा लोगी स्वाइख सहा चार इंच है 4 इंच है, मैं संटर में भी 4 इंच पर निषान लगाकर इसको यहां से गुलाई की शेव दे दूगी इस तो जवकिसे और यहां से मैं cut कर लूँ गी अब ये जो हिस्सा है ये मेरी फ्रांट साइड है इसको मैं यहां से कट कर लूँगी क्योंकि ये जो मेरी फ्रांट साइड है ये ओपन रहेगी अब मैं इसको पूरा खोलूँगी तो ये इस तरह इसकी शेप आएगी यहां से ये ओपन शेट रहेगी और ये इसको तरह इसकी शेप आजएगी इसकी नेर्स ये देखें इस तरह बादेंगी काफी बड़े फॉल है इसकी और ये बैक से तक्रीबन तीन इच ज्यादा होगी लंबी होगी और आगे से तीन इच कम होगी तो अब मुझे इसकी स्टिचिंग करनी है सबसे पहले सबसे पहले मैं इसकी फिटिंग स्लाइं लगा लूँगी कि सबसे पहले मैं यह जो मेरी उपर वली पेटी है इसकी मैं फ्रंट साइट लूँगी जो अगला हिस्सा है और उसको बीच में से cut कर लूँगी यह मेरा ज़ो मैं फ्रॉक त्यार पर बने ओप फेर कर लूगी और यह जो अब मेरा गेरी है मैं इसके साथ इसको टैच करूँगी यहाँ पर मैं पहले फिटिंग की स्लाई लगा लूँगी यह दिखें यह मैंने दोनों तरफ फिटिंग की स्लाई लगा ली है अब यह सिधा हिससा इसका स्तरफ आ रहा है मैंने भी कंदे नहीं जोड़े और नहीं नेक बनाया है, सबसे पहले मैंने इसकी फिटिंग की स्लाई लगाई है, अब मैं इस फिटिंग की स्लाई के साथ यह गेरी अटैच करूँगी, इसकी जो ओपन वाली जगा है, इस तरह उसको स्टार्ट करूँगी, यहां से, यह जो क्षाइब है, अरेब में है, इसका ध्यान रख गुश को बहुत जाथा खैंचना नहीं है, तो हम इस तरह इसको रिखेंगे, और इस तरीके से यहां से स्टार्ट करेंगे, यहां से श्टार्ट करके हम Aegis तरह यहां पुटे घहरे पर शाई लगा लेंगे, खेंचना नहीं है अगर खेंचा तो यह फिर जोल पड़ता है इसके और एक कपड़ा क्योंके अरेव है गेरी वाला तो जोल पड़ेगा और फिनिशिंग के साथ नहीं बढ़ेगा इस तरह मैं इसको हलके हाथ से यहां स्टिच कर लूँगे अब अब मैंने इसकी गहरी अटाच कर ली है यहां से अब मैं इसकी नैक पर यह पर्से हैं कटिंग हम पहले भी कर सकते हैं तो यहां पर मैं जितना मुझे लेना है उस से मैं सलाई का मार्जन छोड़ कर फिर कटंग करूँगी, मैं यहां सबाद दो इंच पर यहा निशान लगाऊंगी, और यहां मैं छार इंच पर निशान लगाऊंगी, मुझे चार इंच तियार चाहिए तो यहां से मैं इसकी गुलाई में ऐसे निशान लगाकर तो इसकी कटिंग कर लोंगी पहले बैक मेर्की में चुड़ाई वो ही लूँगी लेकिन मैं इसकी जो गहराई है वो तकरीबां दो इंच पे निशान लगाऊंगी यह बैक साइड थी, अब मैं फ्रंट साइड की कटिंग करूँगी, फ्रंट साइड आगे से ओपन है, दिखेंगे मेरा फ्रंट साइड का लेक है, और यह मैंने गेरी इस तरह टैज कर ली है, कि लोग कुछ इस तरह से आई है, अब मैं इस के उपर आगे से जो ओकन हिस्सा है, यहाँ पर मैं पटि लगाओंगी, यह इसके बॉडर की ही पटि थी, बॉडर से ही निकली है, यह यलो पटि, अब मैं इसको यहाँ रखूंगी, उल्ती साइड पर इस तरह, और फिर यहाँ से मैं सीज़ी साइड पर पलट द ओपन वाला हिस्सा है वहां से मैं स्टार्ट कर रही है। दोना तरफ में इसी तरह पट्टी अटाइच करके इसे अंदर की तरह फोल्ड कर लूगी। यह देखें इसकी लूक अब इस तरह आई है। इसकी फाल यह बहुत ज्यादा है। और यहां से यह ओपन शाट इस तरह रहेगी। तो इसको मैं अब बीच में से ज्वाइन करूँगी नीचे पट्टी लगाके। और नेक के ओपर मैं अरे पट्टी लगाके इसे फोल करूँगी। और नीचे से भी मैं यह फोल करूँगी। और बाद में मैं स्लीव अटाइच करूंगी तो यह देखें यह इसकी लुक कुछ इस तरह आई है मैंने गले के उपर अरे पट्टी लगा के इसको तुर्पाई कर लिए नीचे से जैसे हम नॉर्मल बैक गले के उपर करते हैं स्लीव भी मैंने अटाइच कर ली है यह देखें इसकी फॉल बहुत ज्यादा है यहाँ इस तरह वीडियो में इतनी अच्छी के लिए नजर नहीं आ रही है जब यह पहनी जाएगी फॉल आप प्र पता चलेगा अब मैं इसकी जो नीचे कपना रखकर पट्टी फॉल कर नीचे लगा दूँगी एक इसको बंद करने के लिए आगे से आप चाहें तो बटन भी लगा सकते हैं जो मर्जी डिजाइकं आप करना चाहें कर सकते हैं मैं यहाँ से उपर से तकरीबर 1-5 इंच छोड़के उपर से तकरीबर 1-5 इंच चोड़के यहाँ से लगाना शुरू करूंगी यह मैंने इसके लिए पठी तयार की है अब मैं यह से कि नीचे पठी रखूंगी कर दो मंद अब कर दे कि लिए यहां से नीचे पठी रखूंगी यहां से स्लाइश स्टाट करूंगी पहले मैं यहां मुझे खैंशना नहीं है ना नीचे वाली पट्टी को और ना उपर वाली पट्टी को वरना फिर वह जोल आ जाता है यहां नीचे से मैं तक्रीबन साड़े साथ ही छोड़ रही है इसी तरह मैं दूसरी तरफ भी अटाच कर लूँगी यहां मैं साइज करके यह देखें यह मेरी फ्राग त्यार हो चुकी है और इसकी लेयर्स काफी ज्यादा है और यह पीछे से थोड़ा थोड़ी बैक लंबी है और फ्रंट से थोड़ी सी चोटी है यकीन आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी तो इंशाला नेक्स वीडियो में मलाकात होगी शुक्रिया खुदाहफेज